देश में छट पर खुले कर नगर निगम ने तयारिया कर लिये हैं गाजियबाद में हिंडन छट घाट पर नगर निगम की तयारी खुले कर नगर आयुक तनितिन गौर्ड से हमारे सवधाता ने खास पाचीत के सुने क्या कुछ कहना है उनका गाटों में से गाजवात के मुख्य घाट जो चट बुजा के लिए बनाया गाए है हिंडन घाट पर इस वक्ता मोजूद है क्या क्या तक नगर निगम की विवस्ता हैं क्या सुरक्षा विवस्ता हैं बात करेंगे नगराक तो अमरे साथ मोजूद हैं क्या कुछ विवस्ता हैं नगर निगम की जो तरब से आज शटगाट के लिए कि रोड ओवर बेज से रेलवेश तक 900 मिटर के स्ट्रेश पे साथ जीने तयार कराए गये हैं जैसे कि आप देख सकते हम एक जीने पी हैं साफ सफाई के लिए नगर स्वासे से 40 करमचारियों क की टीम पिछले एक अपते से यहां पर लगी हुई है हमारे आठ बड़े कंटेनर्स थर्टी छोटे डस्वें छे मोबाइल टॉयलेट्स और हंडेड टॉयल्ट टैप्स जो आपने देख रहे हैं जहां पर पानी है वह और प्लस गंग नहर मेरत प्रकल्प से सिचाईवी ब प्लास्टिक हैवी मेंटल्स और हांपोर केमिकल्स का इस्तेमाल लोग पूजा में कम से कम करें और शांतियों सौहाथ पून वातावरंड में चटपूर को मनाया और माताका शिवाद में पहले से ज्यादा देखा जा रहा है कि इस बार जो च्छट घाट है वह काफी बहतर सुन्दर बनाए और कुछ सेलफीयां सेलफी पॉइंट भी बनाएंगें हैं कितने सेलफी पॉइंट हैं और किस प्रकार से जो है सरदालु इनको इस्तेमल करें चो चो यह इसमें पूरी टीम का सही हो गया जैसे हमारे अपर नगर आरह को नगस्वास्य अदिकाजिस और जो टोटिया है वो भी लगाई गई है जल लेगाम की तरफ से या किस पर का सुद्ध जल है वो लोगों को मिल सके सरदालियों को महा प्रबंदक जल के द्वारा लगाई गई है और इसमें यह अंडे टोटी है जो लोग जिनको पर्टिकुलर स्केन ऐलर्जी है तो मेरी करेंगी जैसे पूजा शुरू होगी उनमें महिलाएं डॉक्टर और महिलाएं परिचारी का भी प्रियाब संख्या में अप्लब है प्लास्टिक को लेकर भी नगर निगम ने अभियान चलाए है और क्या अपील की जाएगी हम यहां पे कोई दंडात्म कारवाई नहीं करे स्वास्ते कर्मियों सफाई कर्मियों के और अधिकारियों के द्वारा इसी एक्टिविटीज पर बल दिया जाएगा कि शुरुद्धालुगंड प्लास्टिक का उपयोग नहीं करें चलिए तो यह थे नगराइक नितिन गौर इस वक्त हमारे साथ मोजूद थे साफ तोर् लाइट की विवस्ता है सेल्फी पॉइंट बनाए गए हैं और साथ तोर पर एक नगर निगम की एक अपील भी है कि प्लास्टिक कम से कम उपयोग करें ना ही उपयोग करें तो बहतर रहेगा जंतन तर्वी के लिए गाजेबाद से सुनें गौतम